नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में आठ दिन तक मानसून प्रवेश की संभावना नहीं। इस बार झारखंड में मानसून प्रवेश को लेकर अनिश्चितता बढ़ने लगी है। इस बार भी इसके काफ़ी विलंब से झारखंड में प्रवेश करने की संभावना है। इसके 23 से 25 के बीच झारखंड में मानसून प्रवेश की संभावना है। राज्य में अगले पाँच दिनों तक इसके आने की संभावना नहीं है, जबकि पूर्वानुमान के मुताबिक इसके आने में आठ से नौ दिन तक समय और लग सकते हैं। इस दौरान इसके बिहार और बंगाल के कुछ भागों में आच्छादित होने की संभावना बन रही है। मौसम विभाग के ताज़ा पूर्वानुमान में अगले पाँच दिनों के दौरान महाराष्ट्र, उड़ीसा, तटीय आंध्र प्रदेश, बंगाल की खाड़ी का शेष भाग, पश्चिमी बंगाल और बिहार के कुछ हिस्सों तक आने का पूर्वानुमान है। इस संभावना के पूरी हो जाने के बाद झारखंड में मानसून आगमन के लिए चार से पाँच दिन और लग सकते हैं। बता दें, राज्य में पिछले एक दशक के दौरान झारखंड में केवल तीन बार मानसून समय पर और सात बार विलंब से आया है। 2014 से लेकर 2023 तक यह केवल तीन बार, 2015 में 15 जून, 2020 में 13 जून और 2021 में 12 जून को झारखंड में प्रवेश किया है। अदालत में पेश नहीं हुए हेमंत सोरेन। जमीन घोटाले मामले में आरोपित पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ ईडी द्वारा समन के आदेश का अनुपालन नहीं करने को लेकर अदालत में दाखिल शिकायतवाद पर एमपी एमएलए कोर्ट में सुनवाई हुई। कोर्ट की ओर से जारी समन के बाद भी शनिवार को हेमंत सोरेन उपस्थित नहीं हुए। अदालत ने मामले में हेमंत सोरेन की ओर से उपस्थिति की तिथि निर्धारित की थी। हेमंत सोरेन की उपस्थिति सुनिश्चित कराने के लिए अब ईडी की ओर से कोर्ट में प्रोडक्शन वारंट जारी करने का आदेश दिया गया है। अदालत ने अगली सुनवाई के लिए 28 जून की तिथि निर्धारित की है। मतदाता सूची से नाम हटाने से संबंधित शिकायतों की होगी जांच। लोकसभा चुनाव के दौरान मतदाता सूची से मतदाताओं के नाम हटाए जाने की कई शिकायतें चुनाव आयोग को मिली थी, अब इसकी जांच होगी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने इन शिकायतों के नियमानुसार जांच कर आवश्यक कार्रवाई करने के निर्देश जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को दिए हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी इसी वर्ष नवंबर दिसंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले मतदाता सूची की विसंगतियों को दूर करने को लेकर शुक्रवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आवश्यक दिशा निर्देश दिए थे। बता दें, इसी क्रम में मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने जिला निर्वाचन पदाधिकारियों से कहा है कि लोकसभा चुनाव के दौरान मतदाता सूची से गलत ढंग से नाम हटाए जाने की कुछ शिकायतें प्राप्त हुई है, जिसका नियमानुसार सत्यापन करते हुए कार्रवाई करने का सुनिश्चित किया जाए। झारखंड के किसी संस्थान में आईटीईपी की नहीं होगी पढ़ाई। शिक्षक प्रशिक्षण के लिए शुरू किए गए नए चार वर्षीय इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन कोर्स की पढ़ाई इस वर्ष भी झारखंड के किसी संस्थान में नहीं होगी। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने जिन संस्थानों में संचालित होने वाले इस पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए नेशनल कॉमन टेस्ट आयोजित की है, उनमें एक भी संस्था झारखंड का नहीं है। संभवतः झारखंड के किसी भी संस्थान को इस पाठ्यक्रम के लिए मान्यता नहीं मिलने से यहाँ के किसी संस्थान को सम्मिलित नहीं किया जा सकता।
यह प्रवेश परीक्षा 12 जून को आयोजित हुई, जिसके लिए Jharkhand में भी रांची, बोकारो, जमशेदपुर और धनबाद में केंद्र बनाए गए थे। बता दें, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने दो वर्ष पहले ही चार वर्षीय इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम की शुरुआत की है। इसके तहत विद्यार्थी स्नातक के साथ साथ शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम भी पूरा कर सकते हैं। बोकारो के पोड्डा गांव से चार बच्चों के गायब होने से हड़कंप। Jharkhand के बोकारो मेकसमार थाना क्षेत्र के पोड्डा गांव से चार आदिवासी बच्चे दो दिनों से लापता हैं। स्वजनों द्वारा काफ़ी खोजबीन के बाद भी बच्चों का सुराग नहीं मिल पाई है। बच्चों के अचानक गायब से स्वजनों के साथ पूरा गांव भी पूरी तरह से चिंतित है। मामले में स्वजनों ने कसमार थाना में बच्चों की गुमशुदगी का मामला दर्ज कराते हुए प्रशासन से बच्चों को सकुशल बरामदगी की मांग की है। बताया गया है कि पोड्डा गांव निवासी रोहित कुमार का बारह वर्षीय पुत्र सागर हंसदा, बाबूदास मांझी का चौदह वर्षीय पुत्र राजू बेसरा और जितेंद्र कुमार हंसदा का तेरह वर्षीय पुत्र शशिकांत हंसदा व रोमन मांझी तेरह वर्षीय पुत्र निखिल सोरेन गुरुवार की अहले सुबह से ही गांव से गायब है। प्रतिभा सम्मान समारोह आज दसवीं बारहवीं बोर्ड के टॉपर होंगे सम्मानित। प्रतिभा सम्मान समारोह 16 जून का आयोजित होगा। इसमें दसवीं और बारहवीं के स्टेट टॉपर और मेधावी विद्यार्थी सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस को सम्मानित किया जाएगा। सम्मान समारोह पीपी कंपाउंड स्थित गुरु नानक स्कूल सभागार में हो रहा है। बता दें, मेधावी विद्यार्थियों को रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ, वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री मिथिलेश ठाकुर और कृषि मंत्री बादल पत्रलेख सम्मानित करेंगे। समारोह की शुरुआत सुबह 10 बजे होगी। इससे पहले विद्यार्थियों को आयोजन स्थल पर सुबह 8 से 10 बजे तक पहुंचकर अपनी उपस्थिति दर्ज करानी होगी। जैक, सीबीएसई और आईसीएसई की दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन करने वाले विद्यार्थियों के साथ साथ संबंधित स्कूल के प्राचार्यों को भी सम्मानित किया जाएगा। प्रतिभा सम्मान समारोह में स्कूल टॉपर के अलावा तय मापदंड से अधिक अंक हासिल करने वाले मेधावी विद्यार्थी भी सम्मिलित होंगे। बता दें, इसमें jac board के दसवीं बारहवीं में अस्सी प्रतिशत अंक या इससे अधिक हासिल करने वाले विद्यार्थी, जबकि सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड से दसवीं और बारहवीं में नब्बे प्रतिशत अंक या इससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थी सम्मिलित होंगे। जामताड़ा में वज्रपात से दो लोगों की मौत। जामताड़ा के बिंदा पाथर थाना क्षेत्र में शनिवार को दो अलग अलग जगहों पर ठनका गिरने से एक बच्चे समेत दो लोगों की मौत हो गई है। पहली घटना गोड़िया पंचायत के जबरदाहा गांव स्थित बड़ाबाद टोला की है। मिली जानकारी के अनुसार बड़ाबाद टोला के सुकुमार हेम्ब्रम का ढाई वर्षीय पुत्र अविनाश हेम्ब्रम को शौचालय कराने के लिए उसकी मां घर के पीछे मैदान में ले गई थी। इसी बीच बूंदाबांदी के साथ ठनका गिरा, जिससे बच्चा बेहोश हो गया। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया है कि मौके पर ही बच्चे की मौत हो गई थी। हालांकि आनन फानन में परिवार के लोग बच्चे को एम्बुलेंस से सदर अस्पताल जामताड़ा ले गए। इस घटना से गांव में कोहराम मच गया है।
Jharkhand को मिलेगी एक और वंदे भारत ट्रेन की सौगात। टाटा नगर रेलवे स्टेशन से जल्द ही वंदे भारत ट्रेन चलेगी। इसका काम प्रगति पर है। बोर्ड स्तर पर फैसले के बाद यह कहां से कहां तक चलेगी, इसकी जानकारी दी जाएगी। यह जानकारी शनिवार को दक्षिण पूर्व रेलवे के जीएम अनिल कुमार मिश्रा ने दी है। शनिवार को टाटा नगर स्टेशन के निरीक्षण के दौरान उन्होंने पत्रकारों से बातें कही। जीएम ने कहा है कि दक्षिण पूर्व रेलवे को कई वंदे भारत ट्रेनें मिली है। इन्होंने कई विकास योजनाओं की जानकारी दी और कहा है कि टाटा नगर रेलवे स्टेशन पर तीन नए प्लेटफॉर्म और आदित्यपुर में दो अतिरिक्त प्लेटफॉर्म बनाए जाएंगे। पीएम किसान की सत्रहवीं किस्त का पैसा जल्द जारी करेंगे पीएम मोदी। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभुक किसान तैयार हो जाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पीएम किसान योजना की सत्रहवीं किस्त का पैसा 18 जून 2024 को जारी करने वाले हैं। पीएम किसान योजना की सत्रहवीं किस्त का पैसा 18 जून को वाराणसी से जारी किया जाएगा। इसके लिए केंद्र सरकार की ओर से बीस हजार करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। बता दें, वाराणसी में पीएम किसान का पैसा जारी करने के बाद प्रधानमंत्री मोदी स्वयं सहायता समूह के तीस हजार से अधिक सदस्यों को सर्टिफिकेट भी देंगे। इन सदस्यों को कृषि सखियों के तौर पर ट्रेनिंग दी गई है। इसका मकसद खेती में किसानों की मदद करना है। जमशेदपुर के एक्सएलआरआई प्रेक्षागृह में होगा नेशनल हो फिल्म फेस्टिवल का सिने अवार्ड समारोह। जमशेदपुर के बिष्टुपुर एक्सएलआरआई प्रेक्षागृह में रविवार को all India Ho film association की ओर से नेशनल हो फिल्म फेस्टिवल का सिने अवार्ड समारोह का आयोजन होगा। इसमें बेस्ट फिल्म, बेस्ट अभिनेता, बेस्ट अभिनेत्री व बेस्ट निर्देशक सरीखे पुरस्कार सतरंगी रंगारंग कार्यक्रम के बीच बांटा जाएगा। All India Ho film association के अध्यक्ष सूरा बिरुली ने बताया है कि सिने अवार्ड समारोह में बतौर मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री चंपई सोरेन पहुंच रहे हैं। इसके अलावा आदिवासी समाज के शिक्षा, बुद्धिजीवी, स्वशासन व्यवस्था के प्रमुख के अलावा जनजातीय सिनेमा से जुड़े निर्माता, निर्देशक, अभिनेता, अभिनेत्री भी सिने अवार्ड समारोह में शिरकत कर रहे हैं। पानी बिजली संकट के खिलाफ भाजयुमो ने सीएम का पुतला फूका। पूरे राज्य में बिजली पानी की विकट समस्या के खिलाफ भारतीय जनता युवा मोर्चा Jharkhand प्रदेश की ओर से शनिवार को रणधीर वर्मा चौक पर Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन का पुतला दहन किया गया। कार्यक्रम का नेतृत्व भाजपा युवा मोर्चा धनबाद जिला महानगर अध्यक्ष अमलेश सिंह ने किया है। युवा मोर्चा के जिला पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं ने राज्य सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। धनबाद के विधायक राज सिन्हा ने कहा, Jharkhand की वर्तमान महागठबंधन की सरकार हर मोर्चे पर विफल है। इतनी भीषण गर्मी में धनबाद सहित पूरे Jharkhand के आम लोग बिजली व पानी के लिए त्राहिमाम कर रहे हैं। पुतला दहन कार्यक्रम में भाजपा के जिला उपाध्यक्ष मानस प्रसून, महामंत्री नितिन भट्ट भी मौजूद थे।
बोकारो के कसमार से गायब चार बच्चों में से एक बरामद। कसमार थाना क्षेत्र के आदिवासी बहुल पोडा गांव से गुरुवार सुबह से गायब चार बच्चों में से एक को गोमियो के डुमरी बिहार रेलवे स्टेशन से बरामद कर लिया गया है। बरामद बच्चे का नाम शशिकांत हंसदा है, जिसे परिजन घर ले गए हैं। बाकी तीन बच्चे डुमरी बिहार स्टेशन से सटे जंगल में भाग गए, जिनकी खोजबीन जारी है। जानकारी के अनुसार इन चारों बच्चों को शरारत सूझी और पैदल ही भगाकर गोमियो पहुंच गए। वहीं शनिवार को काशी टांग के सामने से गुजर रहे इन बच्चों को एक रिश्तेदार ने देख लिया। रिश्तेदार ने इसकी सूचना बच्चों के पिता को दी तो बच्चे वहां से भाग निकले। परिजन जब काशी टांड पहुंचे तो बच्चे वहां नहीं मिले। रिश्तेदार की निशानदेही के आधार पर पूछताछ करते हुए परिजन डुमरी बिहार स्टेशन पहुंचे तो वहां शशिकांत हांसदा को देखकर पकड़ लिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय वाहन चोर गिरोह के चार सदस्य गिरफ्तार। पुलिस ने अंतर्राष्ट्रीय वाहन चोर गिरोह का भंडाफोड़ करते हुए चार लोगों को गिरफ्तार किया है। दरअसल एसपी को सूचना मिली कि कोडरमा थाना कांड संख्या एक सौ बाईस बाई दो हज़ार चौबीस के सभी अभियुक्त बिहार के वैशाली जिले गाड़ी लेकर गए हैं। इस पर एसपी द्वारा एक छापेमारी दल का गठन किया गया और दल को छापेमारी के लिए वैशाली रवाना किया गया। टीम ने छापेमारी के क्रम में वैशाली जिले के महुआ थाना अंतर्गत इस कांड के सभी अभियुक्तों को स्विफ्ट कार के साथ गिरफ्तार कर लिया, जिनकी निशानदेही पर बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के मिठनपुरा थाना अंतर्गत एक गैरेज से इस कांड में चोरी किए गए स्कॉर्पियो के कुछ पार्ट को बरामद किए गए। खूंटी में बाइक की टक्कर से आईआरबी जवान की मौत। खूंटी के जरियागढ़ थाना क्षेत्र के तोरपाकारा मुख्य पथ के बाला डुमरी गांव के समीप शनिवार को कार और मोटरसाइकिल के हुई भिड़ंत में बाइक सवार युवक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई है। मृतक की पहचान आस्कर हेम्ब्रोम छत्तीस वर्षीय के रूप में की गई। वह तोरपा थाना के बारकुली राय टोली का रहने वाला था और इंडिया रिजर्व बटालियन धुरवा में पदस्थापित था। जानकारी के अनुसार आस्कर हेम्ब्रोम बारकुली राय टोली स्थित घर से मोटरसाइकिल से रांची जा रहा था। इसी दौरान बाला डुमरी गांव के पास तेज गति से आ रही एक कार ने अनियंत्रित होकर बाइक को टक्कर मार दी। धन्यवाद।